दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Gurujiofficial और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं माध्यमिक शिक्षक वर्ग दो के लिए सभी विषय का कट ऑफ क्या रहने वाला है। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स मैंने देखे हैं, क्योंकि अभी तक हमने कोई वर्ग दो पर कट ऑफ का वीडियो नहीं बनाया है। वर्ग एक पर ज़रूर हमारा एक वीडियो आया था जिसमें हम लोगों ने कट ऑफ को डिस्कस किया था। दोस्तों ये जो कट ऑफ हमने लिया है, बनाया है, इसमें बहुत सावधानी से बनाया है और ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये बिल्कुल एग्जैक्ट है, कुछ इसमें परिवर्तन संभव है, हो पाएगा, पाँच दस नंबर का ऊपर नीचे हो सकता है, बट ये सिर्फ एक एनालिसिस है, एक सैंपल के आधार पर, कम्युनिटी के आधार पर, लोगों से बातचीत के आधार पर, उनके नंबर जानने के बाद इस तरीके से तैयार किया है। तो ये मत समझिएगा कि ये सब फाइनल है, बस आप अपने रिजल्ट का इंतज़ार कीजिएगा और इसको आप एक मान के चल सकते हैं कि ये एक, एक सैंपल है। ये समझ सकते हैं आप कि ये एक आपके लिए जिस प्रकार से आदर्श उत्तर होते हैं उसी प्रकार से प्री रिजल्ट आप समझ सकते हैं कि रिजल्ट के पहले ये आपको लगभग एक प्रकार से ये बताया जा रहा है कि इतना जा सकता है, बट ये नहीं है कि ये इतना ही जाएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी टीईटी परीक्षा की, सीटीईटी वगैरह की, तो आप हमारा कोड यूज कर सकते हैं परीक्षा ऐप पर। परीक्षा ऐप के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। हमारा कोड है G U R M G O V forty और फोर्टी परसेंट की छूट आपको यहाँ पर मिलेगी। हमारा कोड यूज़ करेंगे तो जो भी अमाउंट है उस पर। तो चलिए हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं अनअकैडमी की। अनअकैडमी पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और यहाँ पर आपको एम पी टी ई टी वर्ग तीन के लिए और M P P S C prelims two thousand nineteen के लिए कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहली हमारी जो स्लाइड निकल के आती है ये आएगी हिंदी विषय के लिए। हिंदी विषय के लिए अगर हम बात करें दोस्तों तो क्योंकि हिंदी में पद, पदों की संख्या लगभग कम बताई जा रही है कि पद बिल्कुल कम है हिंदी में और नंबर भी काफ़ी अच्छे आए हैं। तो इस हिसाब से अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी में ओपन का जो कट ऑफ जाएगा वो 115 तक हमें लग रहा है कि जा सकता है और फीमेल का जो कट ऑफ रहेगा जनरल कैटेगरी में ओपन तो ये आपका 105 तक जा सकता है। इसके अलावा एससी की बात करें तो 103 और एससी फीमेल के लिए 99, एसटी ओपन के लिए 100, एसटी फीमेल के लिए 90, ओबीसी ओपन के लिए 111 और ओबीसी फीमेल के लिए 102 रहने की संभावना है। इसके अलावा गेस्ट टीचर के लिए सभी कैटेगरीज में यूआर, एससी, एसटी, ओबीसी में आप देख सकते हैं यूआर में 99 नंबर, एससी में आपके 95 में, गेस्ट में अगर आप हैं, एसटी में 90 है अगर आपके गेस्ट में तो भी आप सिलेक्ट हैंगे और ओबीसी में गेस्ट में अगर आपके 95 में तो भी आप सिलेक्ट हैं। ये तो ये रहेगा हिंदी के लिए। दोस्तों ये मत समझिए आपकी ये कट ऑफ एग्जैक्ट है, घबराने की आवश्यकता नहीं है इस कट ऑफ को देखने के बाद, क्योंकि रिजल्ट का इंतज़ार अभी आपको करना है। नॉर्मलाइजेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा, तो नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका रिजल्ट आएगा। ये हम ऑन स्क्रीन मार्क्स की बात कर रहे हैं। नॉर्मलाइजेशन में अगर आपके ऑन स्क्रीन मार्क्स कम हैं तो नॉर्मलाइजेशन में वो बढ़ भी जाएंगे, ये आप चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
अब बात करेंगे सोशल साइंस की, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों सोशल साइंस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि सोशल साइंस में आपने देखा होगा कितने सारे कैंडिडेट्स थे और कितनी शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है, इसलिए इसका कट ऑफ बहुत हाई जाने की संभावना है। और बात करें पोस्ट की, तो पोस्ट भी उतनी एक्सपेक्टेड नहीं है कि जितनी हम सोच रहे थे, तो पोस्ट भी कम रहने की रहेगी और कैंडिडेट्स भी ज़्यादा हैं तो कट ऑफ हाई जाएगा। 117 ओपन के लिए, 106 फीमेल के लिए ओपन कैटेगरी जनरल कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में बात करें तो 104 ओपन कोटा के अंतर्गत और फीमेल कोटा के अंतर्गत अगर हम बात करें तो एससी में ये रहेगा 100 और एसटी में ओपन कोटे में बात करें तो 101, फीमेल कोटे में 91। इसके अलावा ओबीसी में ओपन कोटे में 112 और फीमेल कोटे में 103। गेस्ट कोटा में आपकी अगर हम बात करें तो ये आपका 100, 96, 91 और 96 इस तरीके से जाएगा। ओबीसी में 96, एससी में 96 गेस्ट के लिए जाएगा। और यहाँ पर यूआर में आप देख सकते हैं तो ये पूरा का पूरा रहने की संभावना यहाँ पर सोशल साइंस में है। और दोस्तों नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट बहुत बड़ा रहेगा, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। फिर बात करें यहाँ पर अगर हम मैथ्स की, तो मैथ्स में यूआर में ओपन का आपका कट ऑफ रहेगा 125 और यूआर फीमेल के लिए रहेगा 115। मैथ्स में नंबर काफ़ी अच्छे आए हैं और इसलिए कट ऑफ यहाँ पर भी लगभग थोड़ा ज़्यादा जाने की संभावना है। तो इसके अलावा एससी ओपन में 110, एससी फीमेल में 105, एसटी ओपन में 104, एसटी फीमेल में 99, ओबीसी ओपन 122 और ओबीसी फीमेल के लिए 109 रहेगा। यूआर गेस्ट के लिए 99, एससी गेस्ट के लिए 97, एसटी गेस्ट के लिए 91, ओबीसी गेस्ट टीचर के लिए 92 रहने की संभावना है। फिर आगे चलते हैं, विज्ञान की बात करते हैं। दोस्तों विज्ञान के नंबर लोगों के काफ़ी कम आए हैं, पेपर बना नहीं है कुछ लोगों से, कुछ के नंबर अच्छे आए हैं, कुछ के कम आए हैं, मतलब मिक्स टाइप का रहा था विज्ञान का पेपर। अनरिजर्व्ड ओपन की बात करें तो 112 रह सकता है, अनरिजर्व्ड फीमेल के लिए 105, एससी ओपन के लिए 100 नंबर, एस एससी के लिए फीमेल के लिए अगर हम बात करें तो 98, एसटी ओपन के लिए 99, एसटी फीमेल के लिए 95, ओबीसी ओपन के लिए 90 109। इसके अलावा ओबीसी फीमेल के लिए 103, यूआर गेस्ट के लिए 93, एससी गेस्ट के लिए 92, एसटी गेस्ट के लिए 90 और ओबीसी गेस्ट के लिए 85 रहने की संभावना यहाँ पर नजर आ रही है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं संस्कृत की। तो संस्कृत की अगर हम बात करें तो इसमें कट ऑफ थोड़ा सा कम रह सकता है। यूआर ओपन के लिए 108, यूआर फीमेल के लिए 105, एससी ओपन के लिए 99, एससी फीमेल के लिए 95, एसटी ओपन के लिए बात करें तो 97 और एसटी फीमेल के लिए 91, ओबीसी ओपन के लिए 105 रहेगा। इसके अलावा दोस्तों बात करें ओबीसी फीमेल के लिए तो 101 रहने की संभावना है और अनरिजर्व्ड गेस्ट के लिए बात करें तो 91, एससी के लिए गेस्ट की बात करें तो 85, एसटी गेस्ट की बात करें तो 84 और ओबीसी गेस्ट की बात करें तो 80 रहने की संभावना यहाँ पर दोस्तों नज़र आ रही है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, कोई फाइनल कट ऑफ नहीं है, कोई फाइनल परिणाम के बारे में बात नहीं की जा रही है। आपको इंतज़ार करना है नॉर्मलाइजेशन का। नॉर्मलाइजेशन जो प्रक्रिया है उसको जानना चाहते हैं तो आप एक वीडियो हम देख सकते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद आपको नॉर्मलाइजेशन के प्रभाव के बारे में बहुत अच्छे से पता लग जाएगा। मैं आपको बता देता हूं कि वो वीडियो आप कहां से देख पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप तो दोस्तों ये है वो वीडियो जिस प्रकार से पटवारी की परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन हुआ था, उसी प्रकार से यहाँ पर भी इसमें वर्ग दो में नॉर्मलाइजेशन होगा। तो उसके लिए इस वीडियो को आप रेफ़र कर सकते हैं। ये वीडियो है जिसको आप देख सकते हैं यहाँ पर, और इसको देख के आप जो है समझ सकते हैं।
दोस्तों नमस्कार।
इसकी लिंक मैं आपको आई बटन में दे दे रहा हूँ, आई बटन में आपको मिलेगी।
परीक्षा में और यही सभी परीक्षाओं में अपनाई जा रही है। तो आइए इस मेथड को बहुत अच्छे से समझ लेते हैं और इस मेथड को आप लोग भी बहुत अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि
इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसकी लिंक दे दे रहा हूँ, जहाँ से आप इस नॉर्मलाइजेशन की वीडियो को देख के समझ सकते हैं कि किस प्रकार से नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होती है।
में हम एक स्टैंडर्ड डेविएशन के जो विचलन का तरीका होता है उस।
तो इस वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.